Hello everybody, so this side Purva Gaur, as you all know, welcome to Dhairya batch. तो आज हम अपना Science का फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले हमने तीन चैप्टर्स के ऑलरेडी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत सारे कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। उससे आपकी अच्छे से प्रैक्टिस भी हो गई होगी। आई होप कि जो मैंने आपको बोला था कि आपको मैच द फॉलोइंग और ट्रू फॉल्स वगैरह वो आपको अपने खुद से लगाने हैं, क्योंकि वो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे थे, तो आई होप कि वो आपने लगाए भी होंगे, ठीक है। तो this shows that you are truly dedicated towards your studies, ठीक है, and this is very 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 good. तो पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ। देखो, आपको ना ये अगर जो बच्चे अभी थ्योरी पढ़ने पर लगे हुए हैं तो मैं बस यही बोलूँगी कि आप वो थ्योरी अभी स्टॉप कर दीजिए। आप क्वेश्चंस के थ्रू अपने कंसेप्ट्स क्लियर कर लीजिए, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है। We have only one month left for our exam, ठीक है। और इसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये सीरीज़ स्टार्ट की ताकि जिन बच्चों का कवर नहीं हो पाया है कम से कम वो क्वेश्चंस को देख लें और उससे उन्हें थोड़ा सा तो जो है फ़ायदा मिलेगा ही। क्योंकि देखो, जो हम क्वेश्चंस लेकर के आ रहे हैं ना आपके लिए, वो चैप्टर्स के बीच में से भी क्वेश्चंस बनाएगा, मतलब इसमें क्वेश्चंस के थ्रू आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो आप सोच सकते हो कि ये this is very very beneficial for you. और आप अगर इनको पढ़ लेते हो तो आपका क्वेश्चंस के थ्रू कंसेप्ट इजीली कवर हो जाए, क्योंकि आपको इस ये पता चल जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन हमसे बन रहा है, कौन सा क्वेश्चन नहीं बन रहा है। जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है इसका मतलब आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है, एज सिंपल एज डेट, ठीक है। And in the mid of the video there is a surprise for you all, तो अंत तक बने रहिए। Okay, so let's start a video with question number first. Reproductive age in human in women starts when there, यानी कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो वुमेन्स होती है उनमें जो रिप्रोडक्टिव एज होती है उनकी वो कब स्टार्ट होती है। मेंस्ट्रुएशन जब स्टार्ट होता है तब, breast start developing, option C body weight increases, option D height increases. So which option should be the correct one? I hope कि आपने आंसर सोच लिया होगा। तो option A should be the correct one. Now the question number two, wait a second. Yeah, so options question two देखते हैं। The right meal for the adolescent consist of, यानी कि देखो आप सभी लोग एडोलसेंस एज में हो, ठीक है, टीनेजर, टीनेजर्स हो आप लोग, टीनेज जिसको बोलते हैं। तो इस एज में आपको आपका हेल्दी भोजन ग्रहण करना, हेल्दी भोजन खाना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आप अगर जंक फूड खाओगे तो आपकी हेल्थ को ये बैड इफेक्ट देगा। ऑफ कोर्स ही बात है, जंक फूड अच्छा थोड़ी होता है, ठीक है। तो आपको क्या खाना है, हेल्दी खाना खाना है। तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं, हमसे इस क्वेश्चन में यही पूछा है कि जो एडोलेसेंट होते हैं उनका राइट मील क्या होना चाहिए, उनको क्या खाना चाहिए। चिप्स, नूडल्स, कोक खाना, कोक तो एक्चुअली पीते हैं, तो चिप्स, नूडल्स या फिर कोक, Chapati, dal, vegetables, rice, noodles and burger, vegetable cutlets, chips and lemon drink. तो आई होप कि ये तो बहुत इजी, आपको आंसर पता होगा और आपको पता भी है कि आपको क्या खाना चाहिए, लेकिन आप खाते नहीं होगे, ठीक है। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स मम्मा कह कह के थक जाती होगी, लेकिन आप कि सुनने का नाम ही नहीं लेते होगे, नहीं हमें तो अच्छी नहीं लगती, बट ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वेट अ सेकेंड, या so option, which option should be correct? So I think option B should be correct one, जो कि आप दाल तो बिल्कुल भी नहीं खाते होगे, आई नो, ठीक है, वैसे मैं भी नहीं खाती <laughs> लेकिन खाना चाहिए। Question 3, which of the following combination of chromosomes led to the birth of a baby girl? देखो यहाँ पर बेबी गर्ल कब, बेबी गर्ल का बर्थ कब होता है? जब क्रोमोसोम्स कौन-कौन से होते हैं? एक्स एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, एक्स वाई, एक्स या वाई। तो देखो जो बेबी गर्ल का बर्थ कब होता है? जब हमारे एक्स एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं। एक और क्वेश्चन आएगा अभी जिसमें ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो बेबी बॉय होता है उसका बर्थ कब होता है, कौन से क्रोमोसोम्स के कॉम्बिनेशन से उसका बर्थ होता है, उसमें भी ऑप्शंस देखेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? X X chromosome. Question number 4, which of the following combination of chromosomes lead to the birth of a baby boy? देखो मैंने बोला था ना, यही हुआ, तो ऑप्शन क्या होगा? एक्स वाई क्रोमोसोम, मतलब जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा एक्स वाई क्रोमोसोम। तो आपको क्लियर रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, अच्छे क्वेश्चन है, तो यहाँ पर बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा अगर आएगा भी तो, ठीक है। तो इसमें अगर बेबी गर्ल का बर्थ होता है तो एक्स एक्स क्रोमोसोम, अगर बेबी बॉय का होता है तो एक्स वाई क्रोमोसोम। इतना आपको एकदम ध्यान रखना है, याद कर लीजिए, और ज़्यादा टफ भी नहीं है, ईजी है। Question 5, all human beings have pairs of chromosomes in the nuclei of their cells. तो कितने पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम्स के? तो आपको ध्यान रखना है 23 होते हैं क्या, ये 22 होते हैं। तो ऑप्शंस आर 22। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे आई नो कंफ्यूज होंगे कि 22 होते हैं या 23 होते हैं, तो ये भी आपको क्लियर रखना, भी बताऊंगी, रुक जाओ। तो ऑप्शंस आर, पहले आप खुद से अटेम्प्ट करो, 22, 2, 23 या 46, which one should be the correct answer. तो जो हमारे क्रोमोसोम्स के जो पेयर होते हैं वो कितने होते हैं? There are 23 pairs of chromosomes, ठीक है। और देखो यहाँ पर रीजन भी बता देती हूँ। All human beings have 23 pairs of chromosomes in the nuclei of their cell. 23 pairs of chromosomes होते हैं। आउट ऑफ दिस इनके पास 22 पेयर्स जो होते हैं क्रोमोसोम्स के, वो कौन से होते हैं? ऑटोसोम्स होते हैं। और इनमें से आपको ध्यान रखना है, एक पेयर जो होता है वो हमारा सेक्स क्रोमोसोम का होता है, ठीक है।
तो question number six, the unfertilised egg always has X chromosome. तो देखो जो अनफर्टिलाइज्ड एग होता है उसमें जो एक्स क्रोमोसोम होते हैं वो कितने होते हैं, दो होते हैं, चार होते हैं, एक होता है या होता ही नहीं है। तो which option should be the correct one? तो option B should be the correct one. यहाँ पर देखो यार ऑप्शंस आगे पीछे हो गए, तो ये ठीक है, वन जो है ना जिस पे बी लिखा हुआ है वही करेक्ट होगा, ठीक है। तो एक्स क्रोमोसोम कितने होते हैं, वन होता है। ऑप्शंस आगे पीछे हो जाया करे तो आप अपना, आपको करेक्ट आंसर पता होगा तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। Question seven, goitre is a disease of, goitre जो है वो कैसा डिसीज है, किसकी मतलब किसकी कमी से होता है या किस चीज़ का डिसीज है ये? एड्रिनल ग्लैंड है, देखो किसकी कमी से होता है ये भी क्वेश्चन आएगा, डोंट वरी। पेनक्रियाज या थायराइड ग्लैंड या नन ऑफ दीज, तो आपको पता होना चाहिए B option should be the correct one, thyroid gland, ठीक है। यहाँ पर भी ऑप्शंस आगे पीछे हो गए हैं, so don't worry. Question number eight, which, देखो यहाँ पर ये चाइनीज लिखी हुई है तो यहाँ पर होगा, एक मिनट, प्रोड्यूस होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। या सो आई हैव रिटन देयर। तो यहाँ पर क्या आएगा, ये चाइनीज़ लिखी हुई है ना, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो यहाँ पे ऑफ द फॉलोइंग प्रोवाइड आएगा। आई नो कि मेरी राइटिंग इसमें बहुत गंदी आई है, बट सच में मेरी राइटिंग बहुत अच्छी है, ठीक है। <laughs> तो देखो which of the following provide iron to a body, तो हमारी बॉडी में आयरन कौन प्रोवाइड करेगा, लीफी वेजिटेबल्स, सिट्रस, मीट या all of these. So all of these will provide iron to our body, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Let's move on question number eight हो गया। Question number nine, adrenal hormone is produce by, यहाँ पे एड्रीनल लिखा हुआ है, ठीक है, बट ये नहीं आया, एड्रीनल ग्लैंड हो गया यहाँ। तो एड्रीनल ग्लैंड से एड्रीनल हार्मोन निकलता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो adrenal hormone is produced by pituitary gland, thyroid gland, adrenal gland या पेनक्रियाज। तो मैंने आपको तो पहले ही बता दिया, तो आंसर क्या होगा, एड्रीनल ग्लैंड, ठीक है। Now the question number ten, When the sperm contributes a Y chromosome to the egg ovum at fertilization, then the zygote लिखा हुआ है, जाइगोट होगा, would develop into a। तो देखो, तो यहाँ पर क्या होगा कि स्पर्म जब वाई क्रोमोसोम कंट्रीब्यूट करता है, देखो फीमेल के पास क्या है, एक्स क्रोमोसोम, मेल ने क्या कंट्रीब्यूट किया, वाई क्रोमोसोम। तो जब मैंने आपको बताया था कि एक्स और वाई दोनों जब आएँगे तो क्या होगा, क्या डेवलप होगा, मेल चाइल्ड या female child, of course male child, और जब एक्स एक्स होगा तो फीमेल चाइल्ड, ठीक है। तो it's time to show you a surprise, ठीक है, जो भी आपके लिए सरप्राइज है मैं आपको पहले वो बता देती हूँ।
तो देखो आप लोग, ये ना यहाँ पर आप जब जे एन वी पाठशाला वेबसाइट पर जाओगे ना तो यहाँ पर आपको ये वाली मिलेगा। आप देखो मैं आपको क्यों शो कर रही हूँ, ये आपके पास सिर्फ वन मंथ का टाइम है। देखो अभी हमारे जे एन वी का एग्ज़ाम टेन फरवरी को है, ठीक है। तो ये स्पेशली फॉर jnv स्टूडेंट्स, ठीक है, जो जे एन वी के एस्पिरेंट्स बोलेंगे उनके लिए है। ये हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए है, ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए भी होगा तो मैं आपको वो बता दूंगी। अभी ये जो है हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए है, तो आपके लिए ना ये मतलब गोल्डन चांस है कि आप ले लो। और ये एकदम अफोर्डेबल प्राइस में है, फोर्टी नाइन रुपीज़ में है। ट्वेंटी फाइव प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो अगर आप इन्हें ले लेते हो तो आपकी प्रैक्टिस और अच्छी हो जाएगी, ठीक है। इससे क्या होगा, देखो आप टाइमर लगा के इन ट्वेंटी फाइव प्रैक्टिस सेट्स को जब आप सॉल्व करोगे, क्योंकि देखो आप अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, ठीक है, तो आप जब इन क्वेश्चंस को, आपकी प्रिपरेशन तो हो गई होगी वैसे, आ, is it's time for your revision, तो आप रिवीजन इनसे भी कर सकते हो। अभी हम आपको यूट्यूब पर वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं, बट अगर आप ट्वेंटी फाइव प्रैक्टिस सेट को लगा लेते हो तो सच में आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फाइव प्रैक्टिस सेट्स हैं हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए टू थाउजेंड फिफ्टीन से लेकर के टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक। इसमें आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिलेंगे और जो ट्वेंटी फाइव प्रैक्टिस सेट्स में आपको अलग से भी ट्वें-, अ, जो है प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, सिर्फ इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ही नहीं है, ठीक है। ये मैं सोचना कि इसमें सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर डाल दिया, नहीं, वो तो है ही, साथ ही में अलग से भी हमारे ट्वेंटी फाइव प्रैक्टिस सेट्स में और भी पेपर की फॉर्मेट में ही जो भी पेपर के पैटर्न को फॉलो करके और भी बहुत सारे इसमें डाले गए हैं, तो आप जो है ये खरीद सकते हो। And this is only for forty nine rupees, ठीक है, एंड बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस है, आप सच में, ठीक है, इसे कर, ले लेना ताकि आपकी जो प्रिपरेशन है वो और अच्छी हो जाए। एंड वन मोर थिंग, ये आपकी ई बुक है, ठीक है, तो ये jnvst class 9th के लिए है। अभी इसमें हम class 9th का ही बता रहे हैं, क्लास 6 के लिए भी है, तो वो आपकी जब मैथ्स की वीडियो आएगी ना तो वो आपको उसमें बताया जाएगा। तो अभी देखो ये class 9th के लिए है ई बुक, इसमें देखो क्या क्या है, ये हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। तो हिंदी वाले बच्चे परेशान हो कि हमारे लिए तो कुछ होता ही नहीं है, ये हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि इसमें आपको शॉर्ट नोट्स मिलेंगे। देखो एग्जाम टाइम पर सबसे ज़्यादा जो काम आती है चीज़ें वो क्या आती है, शॉर्ट नोट्स, और वो आपको इस बुक में प्रोवाइड किए जा रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे और 2023 से लेकर के two thousand eight, sorry, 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 2018 से लेकर के 2023 तक आपको सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, ठीक है। इससे आपको ये पता चल जाएगा क्वेश्चंस का लेवल क्या होता है। और इसमें एन सी ई आर टी बुक को फॉलो किया हुआ है, सारे कंसेप्ट्स नोट्स मिलेंगे आपको। So this book is very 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 beneficial for you, ठीक है। अगर आप अपनी प्रिपरेशन को और अच्छा करना चाहते हो तो आप इस बुक को ले सकते हो। And this is only just for forty nine rupees, इतना अफोर्डेबल प्राइस है, आपको पूरी बुक मिल रही है। इसमें कितने सारी चीज़ें हैं, कंटेंट ही कंटेंट, और बिल्कुल इतना अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है।
अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, हम आपको फोर्स नहीं करेंगे कि आप इसी बुक को लो। अग-, अगर आप चाहते हो कि हमारी प्रिपरेशन और अच्छी हो जाए तो यू कैन परचेज इट, ठीक है। Diwali offer, Diwali offer, <laughs> Diwali offer. अच्छा चलो अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। Question number 11, which of the following is incorrect. इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है? Girls have high pitch voice, अरे बिल्कुल सही है। Boys have a deep voice, बिल्कुल सही है। The voice box of girl is larger than that of boys, तो नहीं, जो गर्ल्स का वॉइस बॉक्स होता है यानी कि लैरिंग्स जो होता है वो बॉयज़ से क्या होता है, छोटा होता है, बॉयज़ का बड़ा होता है। The voice box in boys can be seen as, वो ये पता नहीं क्या चाइनीज लिख गई है यार, मतलब कोई बात नहीं, छोड़ो इसे। Part of the throat called Adam's apple, तो उसको हम एडम्स एप्पल भी बोलते हैं, तो ये तो ठीक है ना। Now the question number 12, the changes which occur at adolescence at con-, are controlled by. जो चेंजेस होते हैं, देखो ये जितने भी चेंजेस होते हैं ना हमारी बॉडी में इस टीनेज में, ये सब कुछ कंट्रोल किसके द्वारा होता है, हार्मोन्स के द्वारा होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Now the question number 13, which of the following is balanced diet नहीं है, ये डाइट है। इनमें से बैलेंस्ड डाइट कौन सी है? Options are given ice cream and cold drink, option B meat and egg, option C roti rice dal vegetables, या नन ऑफ दीज। सो जो बैलेंस्ड डाइट है वो क्या है? वो है रोटी या rice dal in vegetables. Now the question number 40, the legal age for marriage for girls in a country is. जो हमारी कंट्री में लीगल एज है गर्ल्स की मैरिज के लिए वो क्या है? 18 ईयर्स, याद रखना है आपको। Question number 15, AIDS is teased by dangerous. तो देखो एड्स जो होता है वो किसके द्वारा होता है? एच आई वी वायरस के द्वारा, ठीक है, स्पेलिंग में कंफ्यूज नहीं होना है। Question 16, hormones reaches to different parts. Hormones जो होते हैं डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स पर जाकर के अपना, यानी कि टारगेट साइट पर जाकर के अपना जो है वर्क करते हैं, तो वो किसके द्वारा जाते हैं? तो hormones always reaches to its tar-, uh, reaches to their respectively target site with blood, यानी कि वो ब्लड में मिक्स हो जाते हैं क्योंकि वो डक्ट्स के थ्रू नहीं जाते हैं, ठीक है, वो किसके थ्रू जाते हैं? ब्लड के थ्रू। ब्लड स्ट्रीम में वो हार्मोन्स आ जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं और अपनी टारगेट साइट तक चले जाते हैं। Question number 17, in our body hormones are formed in. हमारी बॉडी में हार्मोन्स कहाँ फॉर्म्ड होते हैं? इसमें मुझे पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाएँगे जिनके कंसेप्ट्स बिल्कुल भी क्लियर नहीं है। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ, दो तरीके की ग्लैंड्स होती हैं, एंडोक्राइन ग्लैंड्स और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। एंडोक्राइन ग्लैंड्स का काम क्या होता है और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स का काम क्या होता है? तो बस आपको इतना याद रखना है कि जो हमारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं वो किससे रिलेटेड है? हार्मोन से रिलेटेड है। और जो हमारी एक्सोक्राइन ग्लैंड्स रिलेटेड हैं वो किससे रिलेटेड हैं? जो हम जो कुछ सिक्रेट करें, जैसे कि हमारी स्वेट वाली जो होती है स्लाइवरी ग्लैंड्स होती है हमारे माउथ में, तो ये कुछ सिक्रेट कर रही हैं। स्लाइवरी ग्लैंड्स हमारी स्लाइवा सिक्रेट करती है, तो ये जो होती हैं ये हमारी कौन सी होती है? एक्सोक्राइन ग्लैंड्स में आती हैं, ठीक है। तो इतना याद रखना है। तो हमारे जो बॉडी के हार्मोन्स किससे रिलेटेड हैं? एंडोक्राइन ग्लैंड्स से, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। Question number 18, which of the following endocrine gland is called master gland? तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। मास्टर ग्लैंड कौन सी होती है? एंडोक्राइन ग्लैंड है, क्योंकि ये हार्मोन रिलीज करती है, तो दिस इज पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, pituitary gland. Question 19, which gland secretes insulin? Insulin कौन सिक्रीट करता है? तो इंसुलिन जो है वो पेनक्रियास सिक्रीट करता है। Question 20, which of the following control sugar in blood? हमारे ब्लड में शुगर कौन कंट्रोल करता है? सेक्स हार्मोन, हाँ ये तो मतलब कुछ भी कोई सेंस ही नहीं बन रहा। पेनक्रियास, ग्रोथ हार्मोन, इंसुलिन, तो कौन कंट्रोल करता है? तो insulin control the sugar in blood, ठीक है। Question number 21, which of the following disease is caused by the deficiency of iodine? Iodine की कमी से होने वाला जो डिसीज होता है वो कौन सा होता है? गोइत्र, ठीक है। Question 22, which of the following is secreted by endocrine glands? Endocrine glands से क्या सिक्रीट होता है? मैंने आपको इसीलिए पहले ही ये कंफ्यूजन क्लियर कर दिया था। Endocrine glands, hormones, exocrine, exocrine हमारे जो भी कुछ एंजाइम्स वगैरह, ठीक है, जो भी कुछ सिक्रीट करें, तो endocrine is related to hormones. Now the question number 23, which of the following hormone is secreted by pituitary gland? तो कौन सा हार्मोन होता है? तो ये होता है हमारा growth hormone. Question number 24, the necessary element for the formation of thyroxine hormone is, तो ये रिलेटेड होता है हमारा जो नेसेसरी एलिमेंट होता है ये आयोडीन होता है, ठीक है, thyroid gland. Question 25, which of the following gland secretes thyroxine hormone? Thyroxine hormone कौन सिक्रीट करता है? तो आपको पता होना चाहिए थायराइड ग्लैंड सिक्रीट करती है। Question 26, which of the following hormone helps at the time of excitement, tear, tension etcetera? तो ये क्या होता है? एड्रिनल ग्लैंड। और देखो आपको समझ में आना चाहिए इतना तो कि ये हमारे ये जो होता है ना एक्साइटमेंट, फियर, टेंशन, टीयर नहीं है एक्चुअली, फियर होगा, टेंशन, ये हमारे एड्रिनल ग्लैंड से तो होते हैं, साथ ही साथ ये हार्मोन होता है ये एंडोक्रीन ग्लैंड में, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था एंडोक्रीन और एक्सोक्रीन में डिफरेंस, ठीक है। क्वेश्चन 27, मनार्क इज, ये क्या होता है? Beginning of menstrual flow, stoppage of menstrual flow, attachment of embryo with the uterus, uterus, none of these. तो यहाँ पे ऑप्शंस में आंसर तो है, कोई ना कोई आंसर तो है। डी तो ऐसे ही देखो, ए, आप ना ऑप्शंस को हटाना थोड़ा, ये जो अगर आपको ऑप्शंस में कंफ्यूजन हो रहा है ना तो उनको थोड़ा हटा हटा के देखा करो, अच्छा ये है तो ये हो जाएगा, ये हो तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो डी ऑप्शन तो वैसे ही हट गया। क्वेश्चन ये सी वाला देखते हैं, attachment of embryo with the uterus, ये तो होगा ही नहीं, मतलब कोई सेंस बन रहा है, मेरे को तो नहीं लग रहा कोई सेंस बन रहा है इसमें, तो सी तो वैसे ही नहीं होगा। ए देखते हैं और बी देखते हैं। Beginning of the menstrual flow, stoppage of the menstrual flow, इनमें से क्या होगा? तो देखो जो मेंस्ट्रुअल फ्लो का बिगिनिंग होता है वो होता है मेनार्क, और जो स्टॉपेज होती है वो होती है मेनोपॉज, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, पॉज मतलब रुक जाना, तो स्टॉपेज, तो ऐसे आप याद कर सकते हो। Question number 28, menopause, देखो आ गया वही क्वेश्चन, तो मैंने तो आपको पहले ही बता दिया stoppage of the menstrual flow. Question number 29, puberty is the age at which the reproductive system stops, reproductive system becomes functional, personal starts, person starts talking. है ये क्या है? मतलब प्यूबर्टी पे पर्सन जो है बात करना स्टार्ट कर देता है, या नन ऑफ दीज, यहाँ पर 6 लिखा है बट कोई बात नहीं। तो देखो यहाँ पर क्या होना चाहिए, answer should be B, reproductive starts become functional, ठीक है। Question number 30, adolescents should be careful about what they eat because, देखो एडोलेसेंट्स जो होते हैं यानी कि टीनेजर्स जो होते हैं उनको ये ध्यान बिल्कुल केयरफुल रहना चाहिए कि वो क्या खा रहे हैं, क्यों, इसके पीछे का क्या राज है। A proper diet develops their brains, अगर प्रॉपर डाइट होगी तो उनके ब्रेन डेवलप होगा। B proper diet is needed for the rapid growth taking place in their body, जो भी उनकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन्स रिलीज हो रहे हैं, है ना, उनकी रैपिड ग्रोथ हो रही है उसमें, उसके लिए ज़रूरी होती है proper diet. C adolescent feels hungry all the time, उनको हमेशा भूख लगती रहती है। D taste buds are well developed in teenagers, हैं ये क्या है, taste buds are well developed in teenagers, मतलब कुछ भी कि टीनेजर्स में जो उनका टेस्ट बड्स होती है वो अच्छे से डेवलप हो जाती हैं, ना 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 ऐसा नहीं है। तो क्या होगा, option B should be the correct answer, ठीक है। उनका जो, जो भी रैपिड ग्रोथ हो रही है उसके लिए प्रॉपर डाइट ज़रूरी होती है। तो यहाँ पर मैंने आपके 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करा दिए हैं। आपको ये मैच द फॉलोइंग और ये ट्रू फॉल्स जो है खुद से कंप्लीट करने हैं। आपको पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके, सो आपको ये खुद से ट्राई करना है। एंड आपकी देखो यहाँ पर ट्रू फॉल्स वगैरह ये सारे क्वेश्चंस जो मैंने करा दिए ना, एक दो क्वेश्चन ही अलग होगा, बाकी सब कंप्लीट हो गए हैं। आपको ये एक बारी देख लेना ऑप-, बिना ऑप्शंस के, इससे और अच्छे से आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, ठीक है। ये सब वही है। So that's all for today. Thank you, thank you so much.